Hello and welcome to all of you on your favourite channel HABIBUR SIR'S ACADEMY. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे ओमिशन ऑफ आर्टिकल the, यानी कि कौन सी जगह पे हम आर्टिकल the का यूज नहीं करेंगे। ओके, देखिए इसके पहले वीडियो लेक्चर में मैंने पढ़ाया था कि जो इनडेफिनेट आर्टिकल है ए और एन, इसे हम कहाँ यूज करेंगे। ओके, ठीक उसी तरह सेकंड वीडियो में मैंने अपलोड किया था कि कौन सी जगह पे डेफिनेट आर्टिकल the का हम यूज करेंगे, मगर इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे ओमिशन ऑफ आर्टिकल्स the, यानी कि कौन सी जगह में हम आर्टिकल the का यूज नहीं करेंगे। ओके, देखिए ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि कभी-कभी हम सेंटेंस में ये फेस करते हैं, the boy goes to dash school every day, my father went to dash school to meet the principal. Okay, देखिए यहाँ भी स्कूल है, यहाँ भी स्कूल है। बच्चों को इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है कि कौन सी जगह पे हम आर्टिकल the का यूज करेंगे और कौन सी जगह पे हम आर्टिकल the का यूज नहीं करेंगे। ओके, तो इसी डाउट को क्लियर करने के लिए मैंने ये वीडियो अपलोड किया हूं। आप शुरू से आखिर तक इस वीडियो पे बने रहिए, आपका तमाम डाउट्स क्लियर हो जाएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो फर्स्ट इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में जो बेल आइकन है उसे आप क्लिक कर दें, ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आसानी से पहुंच सके। ओके, तो चलिए इस वीडियो लेक्चर में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सी जगह में हम आर्टिकल the का यूज नहीं करेंगे। देखिए यहां लिखा हुआ है before the plural countable nouns in general sense, यानी कोई भी प्लूरल काउंटेबल नाउन है अगर उसको हम जनरल सेंस में यूज करते हैं तो उसके पहले हम आर्टिकल the का यूज नहीं करेंगे। कैसे? देखिए boys love to play, okay, तो बॉयज लव टू प्ले, यहां देखिए लिखा है प्लूरल काउंटेबल नाउन है बॉयज। ओके, ये जो बॉयज लिखा हुआ है एक जनरल सेंस में यूज किया गया है। कैसे? कि जो भी लड़के हैं वो खेलने को पसंद करते हैं, तो यानी कि बच्चों का खेलने को पसंद करना एक जनरल सेंस में यूज किया गया है। ओके, इसलिए यहां पे मैंने the का यूज नहीं किया हूं। ओके, उसी तरह देखिए चिल्ड्रेन लाइक चॉकलेट्स, ओके, जो बच्चे हैं उन्हें चॉकलेट पसंद है, तो तमाम बच्चों को, सारे के सारे बच्चों को चॉकलेट पसंद है, यानी कि ये चिल्ड्रेन को जनरल सेंस में यूज किया गया है। ओके, ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इसलिए मैं इसके पहले the का यूज नहीं किया हूं। ओके, मगर उसका एक एक्सेप्शन केस होता है। जैसे देखिए यहां लिखा हुआ है पर्टिकुलर सेंस। ओके, अगर हम प्लूरल काउंटेबल नाउन को हम पर्टिकुलर सेंस में यूज करते हैं तो उस केस में वो प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले हम the का यूज करेंगे। कैसे? देखिए the boys of this locality love to play, देखिए यहाँ पे लिखा है बॉयज, एक प्लूरल काउंटेबल नाउन है। ओके, तो इसके पहले मैंने द का यूज किया हूं। क्यों किया हूं कि कौन सा लड़कों को ये इंडिकेट करता है ना, बॉयज ऑफ this locality, इसी लोकेलिटी के बॉयज। तो इसी लोकेलिटी के बॉयज को इंडिकेट करता है, यानी कि पर्टिकुलर सेंस में बॉयज को इंडिकेट करता है, तमाम बॉयज को इंडिकेट नहीं करता। तो इसी लोकेलिटी के बच्चों को इंडिकेट करने के वजह से एक पर्टिकुलर सेंस में इसका यूज किया गया है, इसलिए मैं बॉयज के पहले द का यूज किया हूं। ओके, उसके बाद देखिए before abstract noun used in a general sense. Abstract noun क्या होता है ना, ऑब्स्ट्रक्ट नाउन वो होता है कि कोई भी नाउन को अगर हम छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, बस सिर्फ उसको हम एहसास करते हैं, उसको फील करते हैं, तो उसका नाम होता है ऑब्स्ट्रक्ट नाउन। जैसे आता है आपका honesty, childhood, headache, okay, wisdom, virtue, ये सब होता है एक एक ऑब्स्ट्रक्ट नाउन। इस नाउन को हम देख नहीं सकते मगर इसको हम फील करते हैं। ओके, तो ऑब्स्ट्रक्ट नाउन के पहले हम द का यूज नहीं करेंगे अगर वो जनरल सेंस में यूज किया जाता है। जैसे honesty is the best policy, जो ऑनेस्टी है एक ऑब्स्ट्रक्ट नाउन है, वो ये जनरल सेंस में यूज किया गया है कि honesty is the best policy, इसलिए इसके पहले मैंने द का यूज नहीं किया हूं। ओके, उसी तरह देखिए everybody loves wisdom and virtue, हर इंसान को विजडम और वर्च्यू पसंद है। ओके, ये तो जनरल सेंस हो गया। ओके, तो जनरल सेंस में अगर ऑब्स्ट्रक्ट नाउन को यूज किया जाता है तो उसके पहले हम द का यूज नहीं करेंगे। मगर उसका भी एक एक्सेप्शन केस है। क्या एक्सेप्शन केस है? अगर हम उस ऑब्स्ट्रक्ट नाउन को पर्टिकुलर सेंस में यूज करते हैं, उस ऑब्स्ट्रक्ट नाउन के पहले हम द का यूज करेंगे। ओके, देखिए the wisdom which he showed was praiseworthy. Okay, the wisdom, यहां पे देखिए विजडम लिखा हुआ है, उसके पहले मैंने द का यूज किया हूं। ये कौन सा wisdom? Which he showed, which he showed, ये एक पर्टिकुलर सेंस में कहा जाता है। कौन सा विजडम? जो विजडम उन्होंने दिखाया वो प्रेजवर्दी है, यानी कि तारीफ के लायक है। ओके, तो ये एक पर्टिकुलर सेंस में विजडम को यूज किया गया है, इसलिए ये विजडम के पहले मैंने आर्टिकल the का यूज किया हूं। ठीक उसी तरह देखिए the honesty of Ramesh makes him great. देखिए यहां पे है ऑनेस्टी, ये भी एक ऑब्स्ट्रक्ट नाउन है, मगर ये कौन सा ऑनेस्टी? रमेश का ऑनेस्टी, ये सबों का ऑनेस्टी को इंडिकेट नहीं करता। पर्टिकुलर सेंस में रमेश के ऑनेस्टी को इंडिकेट करता है कि रमेश का जो ऑनेस्टी पन है ये उसको काफी महान बना दिया। ओके, तो ये एक पर्टिकुलर सेंस में ऑब्स्ट्रक्ट नाउन को यूज किया गया है, इसलिए हम ये ऑनेस्टी के पहले आर्टिकल the का यूज किए हैं। ओके, देखिए यहाँ लिखा हुआ है before the place and market place. कोई भी प्लेस का नाम हो या कोई भी मार्केट प्लेस हो, उसके पहले हम द का यूज नहीं करेंगे। जैसे there are many shops in Bakshi Bazar. Okay, ये जो बक्सी बाजार है ये एक मार्केट प्लेस हो गया। ये मार्केट प्लेस के पहले हमने आर्टिकल the का यूज नहीं किया हूं। ओके, तो Chandni Chowk is the Delhi से ओल्डेस्ट मार्केट। ओके, ये जो चांदनी चौक है ये भी एक मार्केट प्लेस हो गया। ये मार्केट प्लेस होने की वजह से इसके पहले मैंने द का यूज नहीं किया हूं। उसके बाद देखते हैं before the names of the meals in general sense. Okay, कोई भी मील्स हो, चाहे वो ब्रेकफास्ट हो, चाहे लंच हो, चाहे वो डिनर हो, अगर हम उसको जनरल सेंस में यूज करते हैं तो उसके पहले मैं द का यूज नहीं करूंगा। देखिए जैसे I have my dinner at 9 P M every day, मैं रोजाना 9 पी एम को अपना डिनर करता हूं। ओके, जब मैं रोजाना 9 पी एम को डिनर करता हूं तो ये जो डिनर का मेरा टाइमिंग है, डिनर का जो काम है, एक जनरल सेंस में यूज किया गया है। ओके, अगर ये डिनर को मैं जनरल सेंस में यहाँ पे यूज किया हूं तो इस केस में मैंने डिनर के पहले आर्टिकल the का यूज नहीं किया हूं। मगर उसका एक एक्सेप्शन केस आता है कि अगर हम उस मील को स्पेसिफिक केस में यूज करते हैं तो उस मील के पहले हम द का यूज करेंगे। कैसे? जैसे the dinner given by Ramesh was delicious, जो डिनर रमेश ने दिया था वो काफी डिलीशियस था। ओके, देखिए यहां पे लिखा हुआ है डिनर। ओके, ये डिनर कौन सा डिनर? जो डिनर रमेश ने दिया था, यानी कि स्पेसिफिक केस को इंडिकेट करने के वजह से तो यहां पे डिनर के पहले मैंने आर्टिकल the का यूज किया हूं। ओके, तो इससे पता ये चलता है कि अगर जनरल सेंस में मील आता है तो हम वहां पे द का यूज नहीं करेंगे। अगर उसी मील को अगर हम स्पेसिफिक केस में यूज करते हैं तो वहां पे हम द का यूज करेंगे। ओके, उसके बाद देखिए before the names of games, कोई भी गेम्स का नेम हो उसके पहले हम द का यूज नहीं करेंगे। जैसे क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, बैडमिंटन हो, टेनिस हो, तो कोई भी गेम का नेम हो उस नेम के पहले हम द का यूज नहीं करेंगे। ठीक उसी तरह देखिए नेम्स ऑफ लैंग्वेजेस। ओके, अगर किसी भी लैंग्वेजेस का नेम आता है तो उसके पहले हम आर्टिकल the का यूज नहीं करेंगे। जैसे they speak hindi at home, वो लोग घर में हिंदी में बात करते हैं, तो हिंदी यहां पे हो गया एक लैंग्वेज का नाम हो गया। तो हिंदी यहां पे एक लैंग्वेज का नाम होने के वजह से तो हिंदी के पहले मैंने आर्टिकल यूज नहीं किया हूं। से उसी तरह कहा जाता है English is spoken all over the world. यहां पे इंग्लिश क्या होता है? इंग्लिश एक लैंग्वेज है। ओके, तो इंग्लिश एक लैंग्वेज है, किसी भी लैंग्वेजेस के पहले हम द का यूज नहीं करेंगे। उसके बाद देखिए school, college, church, market, hospital etcetera, when these places are used with their primary purpose. Okay, यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, प्राइमरी पर्पज। तो ये जो प्लेसेस का नाम लिखा हुआ है, जैसे कि स्कूल है, कॉलेज है, चर्च है, तो उनका अपना अपना कोई प्राइमरी पर्पज होता है। अगर उन प्लेस के साथ में प्राइमरी पर्पज जुड़ा हुआ है तो उस प्लेस के पहले मैं द का यूज नहीं करूंगा। जैसे देखिए, अगर स्कूल है या कॉलेज है तो वहां पे एक प्राइमरी पर्पज क्या होता है, एजुकेशन। ओके, अगर मैं जाता हूं स्कूल तो एजुकेशन हासिल करने के लिए, ओके, या कोई टीचर जाता है स्कूल एजुकेशन देने के लिए। ओके, उसके बाद देखिए चर्च लिखा हुआ है, यहाँ पे कौन सा प्राइमरी पर्पज है, यहाँ पे होता है प्रेयर करना। ओके, चर्च को लोग जाते हैं क्यों ना, प्रेयर करने के लिए। मार्केट को क्यों जाते हैं ना, बाइंग सेलिंग करने के लिए। और हॉस्पिटल क्यों जाते हैं ना, ट्रीटमेंट करने के लिए। ओके, तो अगर इन प्लेस के साथ में इन पर्पज जुड़ा हुआ है तो मैं द का यूज नहीं करूंगा। जैसे देखिए, the boy goes to school at ten A M every day. लड़का एवरी डे यानी कि रोजाना टेन ए एम को स्कूल जाता है। तो लड़का जब रोजाना स्कूल जाता है तो उसका प्राइमरी पर्पज क्या होता है, एजुकेशन हासिल करना। यानी कि स्कूल से इसका प्राइमरी पर्पज हासिल होता है। तो स्कूल से इसका पर्पज हासिल होता है, इसलिए यहाँ पे मैं स्कूल के पहले द का यूज नहीं किया हूं। ओके, उसी तरह देखिए, we go to church on Sunday. हम लोग संडे को चर्च को जाते हैं। तो संडे को हम चर्च क्यों जाते हैं ना, प्रेयर करने के लिए। तो संडे को जब हम चर्च को जाते हैं, चर्च का प्राइमरी पर्पज क्या होता है, प्रार्थना करना। तो वहां पे अगर हम प्रार्थना करते हैं, प्रेयर करते हैं, तो चर्च के पहले आर्टिकल the का यूज नहीं किया गया है। ओके, मगर इसका एक एक्सेप्शन केस आता है, जैसे ये वाला नाउन अगर ये अदर पर्पज को इंडिकेट करते हैं, कौन सा पर्पज, यानी कि प्लेस को इंडिकेट करते हैं या बिल्डिंग को इंडिकेट करते हैं, तो उस केस में हम द का यूज करेंगे। कैसे, देखिए, my father went to the school to meet the principal. My father went to the school, यहां पे देखिए स्कूल है, उसके पहले मैंने द का यूज किया हूं, क्योंकि my father went to the school to meet the principal, मेरे पिताजी प्रिंसिपल से मिलने के लिए स्कूल गए थे। तो मेरे पिताजी जो स्कूल गए थे प्रिंसिपल से मिलने के लिए, तो उनका प्राइमरी पर्पज ये नहीं है कि एजुकेशन हासिल करना, बल्कि प्रिंसिपल से मिलना। तो यानी कि जो स्कूल है इसका प्राइमरी पर्पज ये एजुकेशन देना नहीं है, बल्कि ये जो स्कूल है एक प्लेस को इंडिकेट करता है। तो ये प्लेस को इंडिकेट करने के वजह से मैं यहाँ पे आर्टिकल the का यूज किया हूँ। उसके बाद देखिए, जैसे expression like all day and all night, अगर किसी भी सेंटेंस में अगर ये एक्सप्रेशन है ऑल डे ऑल नाइट तो वहाँ पे द का यूज नहीं किया जाता। जैसे he works hard all day, okay, यहाँ पे है ऑल डे, इसलिए यहाँ पे मैं द का यूज नहीं किया हूँ। ओके, तो उसके बाद देखिए specific time of the day और नाइट, डे और नाइट का अगर कोई स्पेसिफिक टाइम होता है तो उसके पहले द का हम यूज नहीं करेंगे। जैसे sunrise, sunset, noon, night, dawn, dusk, midnight etcetera, अगर ये वर्ड है तो इसके पहले हम द का यूज नहीं करेंगे। मगर longer duration of the time को अगर इंडिकेट करता है, वो लंबा समय को इंडिकेट करता है, तो उस नाउन के पहले हम आर्टिकल the का यूज करेंगे। जैसे we rest during the night, हम नाइट में एक लॉन्गर टाइम के लिए हम रेस्ट लेते हैं। ओके, तो ये जो नाइट लिखा हुआ है एक लॉन्गर टाइम को इंडिकेट करता है, इसके लिए मैंने उसके पहले द का यूज किया हूं। ठीक उस तरह देखिए we travelled during the day, हम दिन में लंबा लंबा सफ़र करते हैं, तो दिन के टाइम में जब सफ़र हम करते हैं ये भी एक लॉन्गर टाइम को इंडिकेट करता है, इसलिए डे के पहले मैंने आर्टिकल the का यूज किया हूँ। उसी तरह और भी कुछ एक्सेप्शन केस आता है, जैसे कि in the morning, in the evening, in the afternoon, ये सब इसका एक्सेप्शन केस है। ओके, उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, मगर ये वीडियो को दूसरों को शेयर करना मत भूलें। अगर आप इस वीडियो को दूसरों को शेयर करेंगे तो इसका कंटेंट बहुत सारे बच्चों तक पहुंच पाएगा और बहुत सारे बच्चे इससे फायदे हासिल कर पाएंगे। अगर इस वीडियो में कहीं डाउट हो तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप उसी लिंक को क्लिक करके आप टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। आपका तमाम डाउट उसी टेलीग्राम से मुझसे शेयर कर सकते हैं। Okay, thanks for watching.